एमिरेट्स एयरलाइन ने फिर दोबारा से युगांडा से अपने फ़्लाइट ऑपरेशन को शुरू कर दिया है। गौरतलब है कि कुछ दिन पहले ही एमिरेट्स एयरलाइन ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण के चलते अपने फ़्लाइट ऑपरेशन को युगांडा के साथ साथ कई और अफ्रीकन देशों से बंद कर दिया था। लेकिन एमिरेट्स एयरलाइन ने फिर दोबारा से धीरे धीरे इन लोकेशन से अपने फ़्लाइट ऑपरेशन को शुरू करते हुए युगांडा के लिए अपने फ़्लाइट ऑपरेशन ओपन कर दिया है। थाईलैंड की गवर्नमेंट अफ्रीकन देशों से एक बार फिर अपने फ़्लाइट्स ऑपरेशन को शुरू कर रही है। भारत की बात करें तो भारत के पैसेंजर्स के लिए थाईलैंड की गवर्नमेंट ने अभी भी अपने बॉर्डर खोल रखे हैं, लेकिन इन सभी देशों से आने वाले पैसेंजर्स को थाईलैंड में पहुंचने पर अपना कोरोना वायरस का टेस्ट कराना कंपलसरी होगा और रिजल्ट आने तक उनको क्वारंटीन में भी रहना होगा। पंजाब के अमृतसर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लगातार दूसरे दिन इटली से आए एक विमान में काफ़ी संख्या में यात्री कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। अभी तक की खबर के मुताबिक विमान में सवार दो सौ पचासी यात्रियों में से 170 यात्रियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। सभी यात्रियों को अमृतसर में क्वारंटीन किया गया है। बता दें कि गुरुवार को भी इटली से आई इंटरनेशनल चार्टर्ड फ्लाइट के 170 यात्रियों में से 125 यात्री कोरोना संक्रमित पाए गए थे। नाइस एयरलाइन की उड़ान कुल दो सौ पचासी यात्रियों को लेकर मिलान शहर से अमृतसर के लिए रवाना हुई थी। इस विमान के अमृतसर पहुंचने पर जब यात्रियों की कोरोना जांच की गई तो हड़कंप मच गया। विमान में सवार दो सौ पचासी यात्रियों में से 170 यात्रियों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव पाई गई। ये लगातार दूसरा दिन है जब इटली से आए किसी विमान में इतनी संख्या में यात्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। भारत सरकार ने रिस्की देशों वाली सूची को अपडेट किया है। इस सूची में 20 नाम और ऐड किए गए हैं। इन 20 देशों से आने वाले सभी पैसेंजर्स को भारत के किसी भी एयरपोर्ट पर पहुंचने पर कोरोना वायरस का टेस्ट कराना कंपलसरी होगा और टेस्ट की रिपोर्ट नेगेटिव या पॉजिटिव कुछ भी हो, आने वाले सभी पैसेंजर को सात दिनों के होम क्वारंटीन में भी कंपलसरी रहना होगा। भारत सरकार द्वारा ये नया नियम 11 जनवरी से लागू कर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर आपको ये भी जानना ज़रूरी है कि आप चाहे रिस्क वाले देश से आएँ चाहे नॉर्मल देश से, अगर आप भारत में किसी दूसरे देश से ट्रेवल करके पहुँच रहे हैं तो आपको भारत में पहुँचने पर सात दिन के कंपलसरी होम क्वारंटीन नियम को फॉलो करना होगा। रिस्की और नॉन रिस्की देशों से ट्रेवल करने वाले पैसेंजर्स में फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि रिस्क वाले देशों से आने वाले पैसेंजर को इंडिया में पहुंचने के बाद कोरोना वायरस का टेस्ट कराना कंपलसरी होगा, जबकि नॉन रिस्क वाले देशों से ट्रेवल करने वाले पैसेंजर्स को कोरोना वायरस का टेस्ट नहीं कराना होगा। दुबई से इंदौर एयरपोर्ट पर उतरे दो पैसेंजर्स कोविड जांच से पहले भाग निकले। देवी अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट पर बुधवार रात दुबई एयर इंडिया की फ्लाइट पहुंची। पैसेंजर्स में से तीन की कोरोना जांच की जानी थी और दो यात्री और उनमें से दो यात्री बिना जांच करवाए ही एयरपोर्ट से भाग निकले। रात आठ बजकर पचपन मिनट पर पहुंचने वाली ये फ्लाइट सवा नौ बजे एयरपोर्ट पर पहुंची, जिससे 115 यात्री इंदौर पहुंचे। इनमें से दो परसेंट के आधार पर तीन यात्रियों की जांच की जानी थी। सनावर अली, हातिम लखन और हकीमुद्दीन को चुना गया था जांच के लिए। एक यात्री सनावर अली को लेकर एयर इंडिया कर्मचारी जांच काउंटर पर पहुंचा और कहा कि दो अन्य यात्री पहुंच रहे हैं, लेकिन बाद में पता चला कि दोनों ही यात्री एयरपोर्ट से भाग निकले। जांच के लिए पैसेंजर्स के नाम एयर इंडिया ने ही सिलेक्ट किए थे। एयर इंडिया के अधिकारियों को ही यात्रियों को लेकर जांच काउंटर पर पहुंचना था, लेकिन दोनों ही यात्री भाग निकले। बताया जा रहा है कि नियमों का उल्लंघन करने पर दोनों यात्रियों को पकड़ने के बाद उनकी जांच तो करवाई ही जाएगी, साथ ही उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है।